हम आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामना देते हैं। चलिए जानते हैं शिक्षक दिवस के पीछे की कहानी। आखिर शिक्षक दिवस क्यों मनाया जाता है और कब मनाया जाता है? हम शुरुआत करते हैं शिक्षक दिवस की कहानी से। शिक्षक दिवस की शुरुआत भारतीय वैद्यनाथ दत्त शर्मा, जिन्हें सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी कहा जाता है, के जन्मदिन के रूप में हुई थी। राधाकृष्णन जी एक प्रमुख शिक्षाविद और भारतीय गणराज्य के पहले राष्ट्रपति रहे हैं। इस दिन देश के पहले उपराष्ट्रपति और महान शिक्षाविद डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म दिवस होता है, जो एक शिक्षक थे। सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारतीय संस्कृति के संवाहक, प्रख्यात शिक्षाविद और महान दार्शनिक थे। 5 सितंबर 1846 को तमिलनाडु के छोटे से गांव तिरुमनी में जन्मे डॉ. सर्वपल्ली राधाकृष्णन को 27 बार नोबेल पुरस्कार के लिए नामित किया गया था। उन्नीस में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। अब मैं बताता हूं उस किस्से के बारे में जिसकी वजह से उनके जन्मदिन को शिक्षक दिवस के तौर पर चुना गया। एक बार उनके छात्रों ने आदर सम्मान से उनसे पूछा कि क्या वह उन्हें उनके जन्मदिन पर कोई गिफ्ट दे सकते हैं और उनका जन्मदिन मना सकते हैं। इस पर डॉ. राधाकृष्णन ने छात्रों से उपहार लेने से मना कर दिया और कहा कि वे इस दिन को शिक्षक दिवस के रूप में मना सकते हैं। जब बाद में उनका निधन हुआ तो उन्हें श्रद्धांजलि व सम्मान देने के लिए उनके जन्मदिन 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाए जाने का फैसला लिया गया। उन्होंने भारतीय शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान किया और उनके उपहार के रूप में उनके जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाने का प्रस्ताव दिया था। चलिए अब हम शिक्षक दिवस का महत्व समझते हैं। शिक्षक दिवस का पर्व भारत में हर साल 5 सितंबर को मनाया जाता है। यह दिन शिक्षकों के समर्पण और योगदान को सलामी देने का एक श्रेष्ठ अवसर होता है। इस दिन का महत्व इसलिए होता है क्योंकि शिक्षक हमारे समाज के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और बच्चों को ज्ञान का दान करते हैं। शिक्षक दिवस का महत्व इसलिए है क्योंकि यह हमें याद दिलाता है कि शिक्षक हमारे समाज के निर्माण में कितना महत्वपूर्ण होता है। वे हमें ज्ञान, मूल्यों और सीखने की क्षमता प्रदान करते हैं। शिक्षक हमारे जीवन को मार्गदर्शन करते हैं और हमें सफल और जिम्मेदार नागरिक बनाते हैं। इस दिन के मौके पर विद्यालयों और कॉलेजों में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है, जैसे कि गुरुवंदना शिक्षकों के सम्मान का एक विशेष अवसर होता है। छात्र अपने प्रिय शिक्षकों को विभिन्न तरीकों से समर्पित करते हैं और उनका आभार व्यक्त करते हैं। शिक्षक दिवस एक महत्वपूर्ण अवसर है जो हमें शिक्षकों के समर्पण का सम्मान करने का मौका देता है।
इस दिन के माध्यम से हम यह समझते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों का महत्व क्या है और हमें उनके प्रति कितना आभारी होना चाहिए। शिक्षक दिवस को मनाकर हम उनके समर्पण को सलामी देते हैं और उनके साथ अच्छी शिक्षा प्राप्त करके आने वाले लक्ष्यों की ओर बढ़ते हैं। इस दिन को मनाकर हम शिक्षकों के आदर्शों को भी मान्य करते हैं और उनसे सीखते हैं कि कैसे जीवन में सफलता प्राप्त की जा सकती है। शिक्षक दिवस के मौके पर हमें यह भी याद रखना चाहिए कि शिक्षक ही हमारे भविष्य को निर्मित करते हैं। उनका संघर्ष, समर्पण और उनके शिक्षा कार्य में किए गए योगदान के बिना हमारा समाज और देश कभी भी विकसित नहीं हो सकता।
इसलिए शिक्षक दिवस को मनाने के माध्यम से हमें अपने शिक्षकों के प्रति आभारी भावना और समर्पण की भावना दिलानी चाहिए। यह एक अच्छा मौका होता है उनके साथ एक गहरे संवाद में आने का और उनके उपदेशों को अपने जीवन में अनमोल निधि के रूप में ग्रहण करने का।
इस पर्व के माध्यम से हम शिक्षकों के महत्व को समझते हैं और उनके प्रति हमारी आभारी भावना को व्यक्त करते हैं। शिक्षक दिवस को एक श्रेष्ठ अवसर के रूप में मनाकर हम शिक्षा के महत्व को साझा करते हैं और एक समर्पित और ज्ञानवर्धन केंद्रित समाज का निर्माण करने का संकल्प लेते हैं। डॉट। इस पर्व के माध्यम से हम शिक्षकों को उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए सलामी देते हैं और उनका समर्थन करते हैं, जिससे हमारा समाज और देश और भी मजबूत हो सकता है।